Hello dear friends, S M education education channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको political science के अंतर्गत राज्य की नीति निर्देशक तत्व के बारे में आ, हम लोग पढ़ेंगे और उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए आइए बिना देर किए हम लोग राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि राज्य का नीति निर्देशक तत्व जो है यह संविधान द्वारा राज्य को निर्देश के रूप में दिया गया है और संविधान द्वारा यह अपेक्षा की गई है कि राज्य द्वारा नीति निर्देशक तत्व को निर्धारण के समय इन बातों को ध्यान में रखा जाएगा। ठीक है। दूसरा है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत कुछ ऐसे प्रावधान की व्यवस्था की गई है जो भारत को कल्याणकारी राज्य का दर्जा देता है। इसमें महात्मा गांधी के विचारों और सपनों को भी स्थान दिया गया है, विचारों और सपनों का स्थान दिया गया है। इसमें कई प्रावधान ऐसे भी है जो भारत में समाजवादी व्यवस्था की स्थापना की करने में सहायक होता है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व को स्वतः न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व को जो है न्यायालय में स्वतः चुनौती नहीं दी जा सकती है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक, राज्य के नीति निर्देशक तत्व को स्वतः न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है और किसी प्रावधान के अंतर्गत इसे लागू करने के लिए न्यायालय पूर्ण रूप से स्वतंत्र न्यायालय की शरण ली जा सकती है। कोई भी कानून को लागू करने के लिए हम न्यायालय की शरण में जा सकते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं आर्टिकल थर्टी नाइन। इसमें जो राज, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत जो आर्टिकल दिए गए हैं, तो सबसे पहले इसमें आर्टिकल थर्टी नाइन आया है। तो आर्टिकल थर्टी नाइन के अंतर्गत समान कार्य के लिए समान पारिश्रमिक, मतलब समान कार्य के लिए लोगों को समान वेतन दिया जाएगा। Article thirty nine A, article thirty nine A के एक अंतर्गत सरकार कमजोर वर्गों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करेगा। जो कमजोर वर्ग है उसको मुफ्त में कानूनी सहायता प्रदान करेगा सरकार। ये सरकार उसमें राजनीतिक तत्व में ये उल्लेखित किया गया है। आर्टिकल फोर्टी, आर्टिकल फोर्टी में पंचायत राज का गठन किया जाएगा। इसमें दिया गया है जो पंचायत राज का गठन आर्टिकल फोर्टी में किया जाएगा। ठीक है, अगला आर्टिकल फोर्टी वन, आर्टिकल forty one के अंतर्गत कुछ विशेष परिस्थिति में जैसे बुढ़ापा, बेरोजगारी, विकलांगता में सरकार से उसे सहायता प्राप्त करने का पूर्ण अधिकार है। जो लोग बेरोजगार हैं, विकलांग हैं, बुढ़ापे में है, तो उन्हें सरकार से उन्हें सहायता प्राप्त करने का पूर्ण अधिकार मिलेगा। अगला जो है आर्टिकल 42, आर्टिकल 42 के अंतर्गत मातृत्व और प्रसूति लाभ, मतलब आर्टिकल 42 के अंतर्गत जब गर्भवती स्त्री के जब बच्चे होने के बाद उन्हें बच्चे के लालन पालन और गर्भवती स्त्री की देखरेख के लिए उन्हें सुविधा मुहैया सरकार करेगी, ये इसमें दिया गया है मातृत्व प्रसूति लाभ। आर्टिकल 43, आर्टिकल 43 के अंतर्गत निर्वाह योग मजदूरी, मतलब न्यूनतम, मतलब लोगों को इतना मजदूरी दिया जाएगा जिससे उसका जीवन का निर्वाह हो सके, ये आर्टिकल 43 में दिया गया है। आर्टिकल 43, आर्टिकल 43 ए के अंतर्गत प्रबंधन में श्रमिकों की सहभागिता, मतलब जो प्रबंधन का काम होगा उसमें श्रमिकों की सहभागिता होना जरूरी है, इसलिए इसमें श्रमिकों की सहभागिता का उल्लेख किया गया, सहभागिता का उल्लेख किया गया है। अब आर्टिकल 44, आर्टिकल 44 के अंतर्गत समान नागरिक संहिता, मतलब लोगों को समान नागरिक संहिता का अधिकार दिया गया है आर्टिकल 44 के अंतर्गत। आर्टिकल 45, आर्टिकल 45 के अंतर्गत इसमें दिया गया है राज्य के द्वारा छह वर्ष से कम उम्र को बच्चों को पोषण एवं शिक्षण की व्यवस्था की जाएगी और पोषण एवं शिक्षण की व्यवस्था की जाएगी। और उसमें जो दिया गया है ये छियासवें संविधान, छियासवें संशोधन संविधान के बाद ये सुधार जो किया गया है वो छियासवें संविधान संशोधन के बाद सुधार किया गया है और इसमें राज्य के द्वारा छह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को पोषण और शिक्षण की पूर्ण व्यवस्था की जाएगी। ठीक है। अब आर्टिकल 46, आर्टिकल 46 में यह कहा गया है कि राज्य द्वारा समाज के कमजोर वर्ग के उत्थान के लिए विशेष उपाय किया जाएगा। उसे कमजोर वर्ग के उत्थान के लिए विशेष उपाय किया जाएगा तो जो कमजोर वर्ग है उसके, उसको सहायता प्रदान के लिए राज्य अपना जो है वो उसमें वो विशेष उपाय करेगा। अब आर्टिकल आ गया 47। आर्टिकल 47 के अंतर्गत राज्य द्वारा नागरिकों के स्वास्थ्य की रक्षा के लिए नशीली एवं मादक पदार्थों पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। नशीली और मादक पदार्थ, पदार्थों पर प्रतिबंध लगाया जाएगा जिससे लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहे और लोगों का पूर्ण विकास हो सके। इसलिए आर्टिकल 47 के अंतर्गत नागरिकों के स्वास्थ्य की रक्षा के लिए नशीले और मादक पदार्थों का, का प्रतिबंध लगाया गया है। अगला देखते हैं आर्टिकल 48। और आर्टिकल 48 के अंतर्गत दुधारू, दुधारू किस्म के पशुओं के नस्ल सुधार और गोहत्या पर प्रबंध किया जाएगा और दुधारू किस्म के जो पशु है उसके नस्ल सुधार की व्यवस्था की जाएगी और गोहत्या पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। ये आर्टिकल आपका 48 में कहा गया है। आर्टिकल 48 ए, आर्टिकल 48 ए में यह कहा गया है इसमें पर्यावरण के संरक्षण की व्यवस्था की जाएगी, मतलब पर्यावरण का जो संरक्षण है उसकी व्यवस्था की जाएगी आर्टिकल 48 के तहत। अब आ गया आर्टिकल 49। आर्टिकल 49 राष्ट्र महत्व के रख रखाव एवं संरक्षण की व्यवस्था की जाएगी। आर्टिकल 49 के अंतर्गत राष्ट्र महत्व के जो स्मारक, स्मारक है उसका रख रखाव और उसका संरक्षण की पूर्ण व्यवस्था की जाएगी। ये आर्टिकल 49 के अंतर्गत है। अब आर्टिकल 50, आर्टिकल 50 के अंतर्गत न्यायपालिका जो है उसको कार्यपालिका से अलग रखा जाएगा। न्यायपालिका जो है उसको कार्यपालिका से अलग रखा जाएगा आर्टिकल 49 के अंतर्गत। लास्ट आर्टिकल जो है वो है आर्टिकल 50, लास्ट आर्टिकल जो है वो आर्टिकल 51 है। आर्टिकल 51 के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से हल करने का प्रयास किया जाएगा और विभिन्न देशों के बीच पारस्परिक मैत्रिक संबंध को बढ़ावा देने का उपाय किया जाएगा और सहयोग की भावना का और का विकास किया जाएगा। ये आर्टिकल 51 में है जो हमारा लास्ट आर्टिकल है। आर्टिकल 50 में हम देखें जो न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग रखा जाएगा और आर्टिकल इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से हल करने और विभिन्न देशों के बीच परस्पर मैत्री और सहयोग की भावना को बढ़ावा देने का प्रबंध किया जाएगा। ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद थे उसके बारे में हमने ये चर्चा किया। ये है राज्य के राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में जानकारी दी गई है। और ये राज्य नीति निर्देशक तत्व जो है इसको जो है इसमें लोगों का कल्याण और सामाजिक विकास के लिए ही ये सारे चीज़ उपाय किए गए हैं। अतः आज अगर मेरा ये पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो, अगर मेरा ये पढ़ाने का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। शुभ रात्रि।